सत श्रीकाल how you all this is Rupinder आज हम बात करेंगे ऐसी कौन सी ऐसी पांच चीज़ें हैं जिस कर को करके हम लोग अपनी लॉन्गिटिविटी और healthy लाइफ को बढ़ा सकते हैं। यूजुअली इतनी स्ट्रेस लाइफ है, लोगों के पास टाइम नहीं है खुद के लिए, तो लोगों की लाइफ की एक्सपेक्टेंसी बहुत ज़्यादा कम हो गई है। We will try to go back to our track, किस तरीके से हम अपनी लॉन्गिटिविटी को बढ़ा सकें, अपनी लाइफ की एक्सपेक्टेंसी को बढ़ा सकें और healthy and happy life जी सकें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please do like and subscribe and share with your friends. सबसे पहला तो you have to, आपको ये मानना पड़ेगा कि जितना आप लोगों से कनेक्ट करेंगे, जितना आप लोगों से खुल के बात करेंगे, आपको उतना लाइट फील होगा, you will feel stress reliever होगा आपके लिए लोगों से बात करना, या आपके फैमिली मेम्बर से ही हैं। आजकल क्या हो गया, लोग सब अपने अपने रूम होते हैं, सब अपने अपने कमरों में अलग अलग बैठे रहते हैं, जिसकी वजह से कई बार बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है, लोनलीनेस की प्रॉब्लम, डिप्रेशन की प्रॉब्लम, इट्स वेरी कॉमन। तो if you want कि हमारी लाइफ थोड़ी लाइट हो जाए, you should talk to your family members. आपके दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, उनसे बात कीजिए, अपने दिल की बात कीजिए, वट एवर यू फील. अपने घर वाले हैं उनको प्रॉब्लम बताइए, you will definitely going to get some solution. कोई ना कोई सोल्यूशन हर चीज़ का मिल ही जाएगा। अगर आप ऐसे अपनी बातों से एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे ना, your heart will be very healthy और ये आपके ब्रेन की हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। Second important, we should laugh. मतलब लाफ कहते हैं बेस्ट मेडिसिन है काफ़ी सारी बीमारियों का, स्ट्रेस का, डिप्रेशन का, लोनलीनेस का। अगर आप हंसते हैं ना तो आपको कभी भी स्ट्रेस नहीं होगा, डिप्रेशन नहीं होगा, लोनलीनेस नहीं होगी। हमारे हार्ट की हेल्थ के लिए हंसना बहुत ज़्यादा अच्छा है। इनफैक्ट आप बोलें ये हमारे ओवरऑल इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है, क्योंकि जब हम हंसते हैं ना तो हमारी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं, जो हमारे शरीर की वेल बीइंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ये हमारी बॉडी के लिए ना, फिजियोलॉजिकल ग्रोथ के लिए, साइकोलॉजिकल ग्रोथ के लिए it's very important you should stay happy and healthy and light. आप अगर खुश रहेंगे तो आप साइकोलॉजिकली भी आप बहुत ज़्यादा सॉर्टेड रहेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थर्ड इंपॉर्टेंट, आपको ना ओरल हेल्थ मेंटेन करनी है। इसका भी लॉन्गेटिविटी के साथ या बोलें कि अच्छी healthy लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर आपको ओरल हेल्थ की कोई भी प्रॉब्लम है तो try to sort it out, क्योंकि इससे आपकी हार्ट की हेल्थ भी अच्छी होती है, ओवरऑल वेलबींग पे भी इफेक्ट पड़ता है और ये आपकी इम्यूनिटी पे भी इफेक्ट डालता है। तो you should try to maintain your oral hygiene. अच्छे से आपको अपनी ओरल हाइजीन मेंटेन करनी चाहिए। अगर आपको दिक्कत है तो go to your doctor and इस उनसे कंसल्ट कीजिए कि what is the problem right now you are facing with your oral health. आपको गम से रिलेटेड प्रॉब्लम है, टीथ से रिलेटेड, ये कहीं ना कहीं जो ओरल हेल्थ है ना, ये हमारे हार्ट से, कार्डियोवेस्कुलर हेल्थ से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। और अगर ये ही गड़बड़ हो जाएगा तो हमारा डाइजेशन में, गट में, हर चीज़ में प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो you should look after your oral health also.
अनदर इम्पॉर्टेंट, अगर आपको चाहिए healthy हैप्पी लाइफ चाहिए तो you should have some sense of purpose. Sense of purpose मतलब चाहे छोटा काम करें चाहे बड़ा काम करें, बट आपका एक गोल होना चाहिए कि मुझे ये काम करना है, कोई भी काम। एक स्टडी में पता लगा है जिन लोगों ने भी अपने लाइफ में कुछ गोल बनाया, एनी काइंड ऑफ गोल, वो लोग अपनी लाइफ बहुत अच्छे से जिए और उनकी लाइफ काफ़ी लॉन्ग हुई। तो keep yourself with some goal, कोई ना कोई गोल ज़रूर सेट कीजिए, कैसे भी तरीके का हो सकता है, छोटा बड़ा कोई गोल नहीं होता, गोल गोल होता है, we have to work for it. अगर आप ये करेंगे तो आपकी लाइफ काफ़ी सॉर्टेड हो जाएगी, आपको जो डेली रूटीन की प्रॉब्लम्स होती है वो भी नहीं होंगी और you will have more sorted and more healthy, more, more immune body because you are working on it. Another important, we have to take care of our self, मतलब आपको अपना सेल्फ केयर करना है। कैसे? ड्रिंक प्रॉपर वाटर, अच्छे से आपको रोज़ पानी पीना चाहिए, आपको स्लीप प्रॉपर लेनी चाहिए, डू एक्सरसाइज रेगुलरली। आप जो है ना कुछ भी काम करते हैं उसका एक शेड्यूल बना लीजिए, जिससे कि you should give time to yourself कि मैं खुद के लिए भी कुछ टाइम डिवोट कर रहा हूँ। अगर आप खुद को टाइम देंगे you will take care of yourself, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी। दूसरा, आप जो है ना वेल मेंटेन्ड हो जाएंगे, you are looking after yourself, तो आप अपने आप को वेल प्रेजेंट कर सकते हैं। इन चीज़ों से भी बहुत ज़्यादा वेलबींग पे इफेक्ट होता है और लॉन्गिटिविटी पे असर आता है। I hope you all understand and for more video do like and subscribe.